A very good morning students. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam School. Today I will teach you English. Now I am going to take up chapter 11 The Honey Jar. Students आज हम करेंगे इस चैप्टर के वर्ड मीनिंग्स। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट मीनिंग है हैमॉक। हैमॉक मीन्स क्या होता है? झूला। इसका मीनिंग क्या दिया हुआ है? Hanging bed made of canvas और नेटेड कॉर्ड, जो कि आपने चैप्टर में भी रीड किया था, आपने देखा था ना, जो ट्री पर बांधा गया था वो क्या था? झूला टाइप का ही तो था, उसको हैंग किया गया था। Okay, now next is scarce. Scarce means क्या होता है? Rare, not very much means किसी चीज़ की कमी होना। Okay, next is staff. Staff क्या होता है? Stick use for walking means छड़ी, छड़ी यूज करते हैं ना, उसको बोलते हैं staff. Next is stern. Stern means strict. Okay, next is wiped. Wiped means rubbed and clean means पोंछना। Next is crossly. Crossly means sadly मतलब दुखी होना। ओके, now students अब हम करेंगे इस चैप्टर के आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। चलिए फर्स्ट हम देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमें दिया हुआ है, what did the tailor plan to become rich. हम जो दर्जी था उसने अमीर बनने के लिए क्या क्या प्लान किया था? So answer is the tailor plan that. उसका प्लान प्लानिंग क्या थी उसकी? Every day I will put a little honey aside and keep it in a jar. वो उसने क्या सोचा था कि वो हर रोज़ क्या करेगा, थोड़ा सा शहद लेकर आएगा और उसको एक जार में भर के रखेगा। And as soon as a jar is full, और जैसे ही वो जार भर जाएगा, I shall sell the honey for five coins of silver. फिर वो उसको पाँच कॉइन्स में, सिल्वर के पाँच कॉइन में उसको बेच देगा। With the five coins of silver I will buy two goats. और जैसे ही वो उसके पास फाइव वो, वो कॉइन्स आ जाएंगे, वो क्या करेगा, उससे पांच बकरियां खरीदेगा। Okay, soon I have a herd of goats. और जल्दी मेरे, उसने क्या सोचा था, जल्दी ही मेरे पास क्या हो जाएंगे, झुंड हो जाएगा गोट्स का, बकरियों का झुंड हो जाएगा। I shall sell the goats, फिर मैं जो गोट्स हैं, बकरियां, उनको बेच दूंगा। And buy land and cattle, उससे फिर वो ज़मीन और कैटल खरीदूंगा। Later on I shall build a fine house, फिर उससे क्या बनाऊंगा, एक अच्छा सा घर बनाऊंगा। Okay, now next question, question number two is how much money will the tailor get by selling the jar full of money. जो टेलर था उसको कितने, उसने क्या सोचा था कि कितने पैसे मिलेंगे उसको बेचने पर, जो उसने इकट्ठा करके रखा था, इकट्ठा करने वाला था जो वो हनी जार, उसको कितने पैसे मिलते हैं उससे बेचने पर। The tailor will get five coins of silver by selling the jar full of honey. जो हनी का जो जार था उसको बेचने पर उसको फाइव सिल्वर कॉइन्स मिलने थे। Okay, Now next question, question number 3 is what did the tailor do with the stuff? जो कि टेलर था उसने स्टफ से क्या किया था? Answer is with the stuff he began to mark out where his fields would be and where he would build the stores. उस स्टफ से, उस छड़ी से वो मार्क कर रहा था, ये दिखा रहा था कि यहाँ पर मेरे खेत होंगे, यहाँ पर मैं क्या बनाऊँगा, बिल्ड स्टोर्स बनाऊँगा। ओके, उससे वो बताई, मार्क ही तो कर रहा था, उसे बत-, बताई तो रहा था कि यहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर क्या होगा। Okay, now next question, question number 4 is how will the tailor treat his son if he turns out to be a bad boy? जो टेलर था वो अपने बेटे के साथ कैसा, कैसा बिहेव करता अगर वो बैड बॉय होता तो, बुरा लड़-, लड़का होता तो उसको कैसे, उसके साथ कैसे ट्रीट करता, उससे कैसा व्यवहार करता? Answer is the tailor will treat his son strictly if he turns out to be a bad boy. अगर टेलर का जो बेटा था, बेटा होता वो अगर बुरा लड़का होता तो वो उसके साथ बहुत ही स्ट्रिक्ट रहता। Okay, now next question, what happened to the jar? Jar के साथ में क्या हुआ था? Answer is the jar was broken. जो जार था वो बाद में टूट गया था ना, वो छड़ी से वो बता रहा था यहाँ पर ये होगा, वहाँ पर ये होगा, ये ऐसा होगा, वो वैसा होगा। तो जैसे ही उसने छड़ी ऊपर की थी तो क्या हुआ था, तो छड़ी उस कंटेनर जो जार था उस पर लग गई थी और वो जार टूट गया था। ओके, now students, ये जो, अ, अभी मैं, मैंने आपको वर्ड मीनिंग्स बताए हैं एंड ये क्वेश्चन आंसर्स जो एक्सप्लेन किए हैं ये आप अपनी फेयर नोटबुक में डन करेंगे। ओके, सबसे पहले आप चैप्टर नंबर लिखेंगे, then chapter name, उसके बाद में क्वेश्चन आंसर्स डन करेंगे। पहले वर्ड मीनिंग करेंगे, उसके बाद ये क्वेश्चन आंसर्स डन करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, now students अब हम करेंगे इस चैप्टर की एक्सरसाइज। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है टिक the correct option. तो देखिए स्टूडेंट्स, इसमें, इसमें हम क्या करेंगे, जो ऑप्शन करेक्ट होगा उस पर हम टिक करेंगे। सो फर्स्ट वन हमें दिया हुआ है the tailor wished to be. जो टेलर था वो क्या क-, क्या, क्या चाहता था? रिच होना चाहता था, पुअर होना चाहता था या लैंडलॉर्ड होना चाहता था? क्या चाहता था? रिच होना चाहता था, अमीर आदमी बनना चाहता था ना वो। Next is the tailor had a hammock near the shore of, जो उसका जो झूला था वो कहाँ था, कहाँ के किनारे था? रेड सी के, ब्लैक सी के या फिर अरेबियन सी के? कहाँ पर था? ब्लैक सी। तो यहाँ पर हम ब्लैक सी ऑप्शन पर टिक करेंगे। Next is one day the tailor brought some wild. एक दिन जो टेलर था वो क्या लेकर आया था? कुछ वाइल्ड क्या लेकर आया था? फ्रूट लेकर आया था, ग्रीन्स लेकर आया था या फिर हनी लेकर आया था? क्या लेकर आया था? हनी। तो फिर हम ये हनी ऑप्शन पर टिक करेंगे। Next is the tailor took another look at the, जो टेलर था उसने दोबारा किस पर देखा था, किसको देखा था?
हनी जार को देखा था, मिल्क जार को या फिर जूस जार को? किसको देखा था उसने? हनी जार को। तो हनी जार ऑप्शन पर हम टिक करेंगे। Next is the tailor gave a swish with his, जो टेलर था उसने क्या किससे किया था? वो, वो बता रहा था ये यहाँ पर ये ऐसा होगा, उससे ये ऐसा होगा, और उसने जो छड़ी थी वो मारी थी ना उस पर, जार पर मारी थी ना, तो छड़ी क्या मारा था उसने? छड़ी मारी थी। तो छड़ी को हमने इसमें क्या वर्ड यूज़ किया गया है? स्टफ। तो इसमें देखिए ऑप्शन ये स्टिक, स्टफ एंड नाइफ। तो ये स्टफ ऑप्शन पर हम टिक कर देंगे। ओके, now अब है fill in the blanks with the words given below. नीचे ये वर्ड्स दिए हुए गए हैं, इनका यूज़ करके हमें ब्लैंक्स में फिल करना है। हमें वर्ड्स दिए गए हैं service, tailor, hammock, man, goats and scarce. तो चलिए हम फर्स्ट हम रीड करेंगे। In order to relax he sat on his, अपने आप को रिलैक्स करने के लिए वो किस पर बैठ गया था? जो टेलर था किस पे बैठा था? झूले पे बैठा था ना। तो झूला, झूले का इंग्लिश वर्ड इसमें क्या दिया हुआ है? हैमॉक। ओके, तो इसमें हम यहाँ पर लिखेंगे hammock. Next is I will become a great dash in the land. उस मतलब कौन बनना, क्या बनना था लैंड का? महान आदमी बनना था ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे man. Okay, next is honey is very dash nowadays. तो हनी कैसा है आजकल? स्कार, उसकी क्या है? कमी है ना, तो यहाँ पर हम लिखेंगे scarce. Next is soon I shall have a herd of, बहुत जल्दी मेरे पास क्या होगा? झुंड किसका होगा? गोट्स का। तो यहाँ पर हम लिखेंगे goats. Next is later on he will take dash from the sultan. बाद में वो किससे, आ, क्या सुल्तान से क्या लेगा? सर्विस लेगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे service. Okay, next is the dash raised his staff high in the air. किसने अपनी छड़ी को ऊपर किया, हवा में ऊपर किया था? टेलर ने। तो यहाँ पर हम लिखेंगे tailor. Okay, now next question, match the words under column A with their meanings under column B. इसमें देखिए हमें क्या करना है, इस क्वेश्चन में मैचिंग करना है, कॉलम ए से कॉलम बी को मैच करना है। फर्स्ट हमें दिया गया है रिलैक्स। रिलैक्स का क्या दिया हुआ है इसमें? रिलैक्स को हम किससे मैच करेंगे? टू फील कंफर्टेबल। ओके, इससे हम मैच कर लेंगे। Now next is a good deal of, इसको हम किससे मैच करेंगे? इनफ। तो इनफ पर हम लिखेंगे number two. Next is stern. Stern का मीनिंग क्या होता है? स्ट्रिक्ट। ओके, तो स्ट्रिक्ट पर हम लिखेंगे number three. Next is lean back. Lean back means, lean back को हम किससे मैच करेंगे? बैंड डाउन। नीचे झुकने को झुक, झुकना होता है ना इसका मीन्स, तो इसको हम बैंड डाउन से मैच करेंगे। नेक्स्ट is सुल्तान। सुल्तान को हम किससे मैच करेंगे? और रूलर। और रूलर पर हम लिखेंगे number five. Okay students.
Now students, अब हमारा ये चैप्टर फिनिश हो गया है। ओके, ये जो एक्सरसाइज है ये आप अपनी बुक में ही फिल करेंगे and question answers and word meaning का मैंने आपको बताया था, वो आप अपनी नोटबुक में करेंगे एंड एक्सरसाइज अपनी बुक में फिल करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, और आप पहले इसको करने से पहले इस वीडियो को देखेंगे और अच्छे से समझेंगे। क्लियर है? Now thank you so much.